मुंबई इंडियन्स और सन्वाइजस हैदरबाद के बीच एक दुआधार मैच देखने को मिला जिसमें मुंबई ने पहले बल्ले बाजी करते हुए इशान किशन और सूर्य कुमार यादव की 84 और 82 रनों की पाली से मुंबई ने 236 रनों का लक्ष दिया जिसके बाद जब दूसरी इनिंग में एसारेज बल्ले बाजी करने आई जिसमें उन्होंने लक्ष का पीछा करते हुए 193 रन्जी बना पाई पर मुंबई इंडियन्स मैच जीत कर भी अपनी जगा प्ले आफ्स में नहीं बना पाई पर मैच में हमें एक ऐसा इमोशनल सीन देखने को मिला जिसे देखका शायद आप भी भावुक हो जाओगे आगे बढ़ने से पहले अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिए मैच के दोरान जब रहुच चर्मा के टीम प्ले आफ्स की रेस से बाहर हो गई तब रहुच चर्मा दुखी होते वे नजर आए जैसे कि मुंबई को प्ले आफ्स में कौलिफा होने के लिए S.R.H. को 65 रनों पर आल आउट करना था और उनकी टीम ऐसा करने में काम्याब नहीं रही दोस्तों आप रहुच चर्मा को एक बहतरीन कप्तान मानते है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा